नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी और अहम खबर के साथ। यूपी के इस वक्त की बड़ी खबर यूपी से सामने आ रही है, जहाँ पर प्रदेश में चार आईपीएस का ट्रांसफर कर दिया गया है। बड़ी और अहम खबर इस वक्त की आपको बताते चलें, जहाँ पर आईपीएस अधिकारियों का ट्रांसफर किया गया है। प्रदेश में चार बड़े आईपीएस का ट्रांसफर कर दिया गया है। साथ ही आपको बता दें, इस कड़ी में आईपीएस नवनीत सिकेरा बनाए गए हैं एडीजी पीटीसी उन्नाव रवि जोसेफ बनाए गए एडीजी सतर्कता अधिष्ठान और अरविंदर को बनाया गया है जेएनओ लखनऊ। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, धर्मेंद्र यादव को डीआईजी से बनाया गया आरटीसी। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें कि बड़ी खबर आ रही है जहाँ पर चार आईपीएस के तबादले किए गए हैं और इसी के साथ ही इस कड़ी में धर्मेंद्र यादव का नाम भी शामिल, जिन्हें डीआईजी से आरटीसी चुनार बनाया गया है। बड़ी खबर इस वक्त की यूपी से, जहाँ आपको बता दें कि चार बड़े तबादले यहाँ पर किए गए हैं, जहाँ श्री नवनीत सिकेरा का ट्रांसफर कर दिया गया है, आईपीएस आठ छियानवे बनाए गए हैं और इसी के साथ ही धर्मेंद्र यादव को डीआईजी से आरटीसी चुनार बनाया गया है और इसी के साथ साथ एन अरविंदर को बनाया गया है जीएनओ लखनऊ और साथ ही एडीजी सतर्कता अधिष्ठान एन बनाए गए हैं रवि जोसेफ, जो कि एडीजी सतर्कता अधिष्ठान बनाए गए, एडीजी पीटीसी उन्नाव बनाए गए हैं आईपीएस नवनीत सिकेरा। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, प्रदेश में चार आईपीएस का ट्रांसफर कर दिया गया है। यूपी से इस वक्त की बड़ी खबर, एन अरविंदर को बनाया गया है जीएनओ लखनऊ और धर्मेंद्र यादव को डीआईजी से बनाया गया आरटीसी चुनार। तो वहीं पेट्रोल और डीजल की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा हुआ है। दिल्ली में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 80 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी दर्ज की गई। तो वहीं लगातार बढ़ती कीमतों का विरोध करने के लिए आज Congress देशव्यापी प्रदर्शन कर रही है। आपको बता दें कि इस विरोध प्रदर्शन में Congress नेता राहुल गांधी भी शामिल हुए और पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों के खिलाफ Congress संसद के सामने विजय चौक के करीब देशव्यापी प्रदर्शन किया जा रहा है। इसमें राहुल गांधी समेत कई अन्य दिग्गज नेता भी शामिल हैं और सूत्रों के मुताबिक आपको बता दें कि विजय चौक के मीडिया लॉन में Congress सांसद करीब एक घंटे से धरने पर बैठे हैं। तो वहीं प्रदर्शन के दौरान Congress नेताओं समेत कार्यकर्ताओं ने मोदी सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इस दौरान राहुल गांधी ने कहा है कि आज यहाँ हमारे Congress के सांसद और हर राज्य में हमारे नेता पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। हमारी मांग है कि पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी को रोका जाए। इसका असर गरीबों पर हो रहा है। गैस सिलेंडर के दाम दोगुने हो गए हैं। इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ। सरकार का साफ एजेंडा है कि गरीब से पैसा निकाला जाए और दो तीन अरबपतियों को दे दिया जाए। राहुल गांधी ने आगे ये भी कहा है कि हमने चुनाव के समय भी लोगों से कहा था कि अभी पेट्रोल ले लो, चुनाव के बाद सरकार पैसे बढ़ा देगी। Congress सांसद अधीर रंजन चौधरी ने भी कहा कि हमने भविष्यवाणी की थी, जैसे ही पाँच राज्यों में चुनाव समाप्त होंगे पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी की जाएगी।
हम मांग करते हैं कि Petrol-Diesel की कीमतों को वापस लाया जाए। साथ ही Petrol-Diesel की बढ़ती कीमतों से जनता को मुश्किलें हो रही हैं और सरकार समझ नहीं पा रही। और सुप्रीम कोर्ट ने जमानत गिरफ्तारी पर रोक जैसे अहम आदेश जेल अधिकारियों और जांच एजेंसियों तक जल्द पहुंचाने के लिए नई व्यवस्था शुरू की है। इसका नाम रखा गया है fast and secure transfer of electronic records, यानी कि फास्टर। सुप्रीम कोर्ट ने chief justice N V Ramana ने आज अपने साथी जजों के साथ देश के सभी हाईकोर्ट जजों और वरिष्ठ वकीलों की उपस्थिति में इसका उद्घाटन किया। पिछले साल 8 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ने आगरा जेल में बंद 13 कैदियों की रिहाई का आदेश दिया था। 14 से 22 साल के जेल में बंद ये सभी कैदी अपराध के समय नाबालिग थे और इस जानकारी के आधार पर कोर्ट ने उनकी तुरंत रिहाई का आदेश दिया था, लेकिन उनकी रिहाई में 4 दिन से भी ज्यादा का समय लग गया। इस पर chief justice N V Ramana ने अध्यक्षता वाली एक बेंच ने स्वतः संज्ञान लेते हुए सुनवाई शुरू की। 16 जुलाई को कोर्ट ने ऐसी सुरक्षित व्यवस्था बनाने का आदेश दिया था जिससे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जारी हुआ आदेश तुरंत ही हाई कोर्ट और जिला कोर्ट और जेल प्रशासन तक पहुंचाया जा सके। इस मामले पर आदेश देते हुए चीफ जस्टिस ने कहा था कि यह स्वीकार नहीं किया जा सकता कि सुप्रीम कोर्ट से किसी की रिहाई का आदेश जारी हो जाए पर वो तुरंत जेल से बाहर ना आ सके। अधिकारी कोर्ट के लिखित आदेश की प्रमाणित कॉपी की प्रतीक्षा करते रहते हैं। उन्हें इसी बात का एहसास नहीं होता कि इस तरह से एक नागरिक की व्यक्तिगत स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है। जस्टिस रमन्ना ने आगे कहा है कि सूचना तकनीक के इस युग में अब हम भी आसमान की तरफ देखते हैं कि कोई कबूतर संदेश लेकर आएगा। और आज राज्यसभा की 8 सीटों पर चुनाव होना है। ये चुनाव असम, केरल, हिमाचल प्रदेश, नागालैंड और त्रिपुरा की 8 सीटों पर होगा। असम से 2 उम्मीदवार, केरल से 3 उम्मीदवार और हिमाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा से एक-एक सदस्य चुना जाना है। 3 हफ्ते पहले ही उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मणिपुर, गोवा और पंजाब में विधानसभा चुनाव के नतीजे घोषित किए गए थे, जहां 4 राज्यों में बीजेपी और एक राज्य में आम आदमी पार्टी ने जीत हासिल की। राज्यसभा में अगले महीने अब 13 सांसदों का कार्यकाल पूरा हो रहा है और इनमें से 5 पंजाब के सांसदों का कार्यकाल समाप्त हो रहा है। लेकिन पंजाब से पिछले हफ्ते की राज्यसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी के सभी 5 उम्मीदवारों को निर्विरोध चुन लिया गया है। और साथ ही आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी ने 31 मार्च को होने वाले चुनाव के लिए पूर्व क्रिकेटर हरभजन सिंह, पार्टी नेता राघव चड्ढा, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के संस्थापक अशोक मित्तल, आईआईटी दिल्ली के प्रोफेसर संदीप पाठक और उद्योगपति संजीव अरोड़ा को नामित किया है। साथ ही आपको बताते चलें कि पंजाब से किसी और राजनीतिक दल ने राज्यसभा चुनावों के लिए उम्मीदवार नहीं उतारा था। Congress ने केरल से राज्यसभा की 3 सीटों के लिए होने वाले द्विवर्षीय चुनाव के लिए अपनी महिला इकाई की राज्य प्रमुख जेबी मेथर को उम्मीदवार घोषित किया।
मैथर एर्नाकुलम ज़िले के अलुवा नगर पालिका की उपाध्यक्ष भी हैं। एलडीएफ ने मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी की राज्य समिति के सदस्य ए ए रहीम और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के नेता पी संतोष कुमार को मोर्चा का उम्मीदवार बनाया गया। दोनों सीटों पर उनके जीतने की संभावना है। और इसी बीच रुकेंगे एक और बड़ी खबर के लिए। लखीमपुर खीरी से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहाँ रिजवान हत्याकांड से जुड़ी ये खबर है, जो कि लखीमपुर खीरी से सामने आई है। बता दें आपको कि इस वक्त की बड़ी और अहम खबर रिजवान हत्याकांड के मामले से जुड़ी सामने आ रही है लखीमपुर खीरी से, जहाँ रिजवान हत्याकांड के मामले में पहुँचे एसपी और हत्याकांड मामले के मौके पर पहुँचे एसपी खीरी। एसपी खीरी ने मौके पर पहुंचकर मुआयना किया है। रिजवान हत्याकांड से जुड़ी ये बड़ी खबर इस वक्त की लखीमपुर खीरी से आ रही है, जहाँ एसपी खीरी ने मौके पर पहुंचकर मुआयना किया है और प्रेमिका के घर संदिग्ध अवस्था में शव मिला था। मृतक रिजवान के परिजनों ने हत्या का आरोप लगाया था और इस मामले में हत्या का मुकदमा भी दर्ज किया गया। तफ्तीश जारी थी। इसी बीच एसपी खीरी, थाना खीरी और कस्बा खीरी का ये पूरा मामला बताया जा रहा है, जहाँ पर खुद एसपी घटनास्थल का मुआयना करने पहुँचे। लखीमपुर खीरी से खबर सामने आ रही है, जहाँ पर प्रेमिका के घर पर शव बरामद हुआ था और इसी के बीच जो है हत्या का आरोप लगाया गया। साथ ही अब इस पूरे मामले को संज्ञान में लेते हुए एसपी खुद कार्रवाई करने पहुँचे और हालात का जायजा लिया उन्होंने, घटनास्थल पर भी पहुँचे और जिसके बाद जायजा लिया गया। तस्वीरें आप देख सकते हैं सामने कि जिस तरीके से घर के बाहर पुलिस बल मौजूद है, इसी बीच एसएसपी भी वहाँ पर मौजूद हैं और उन्होंने घटनास्थल का जायजा लिया है। लोगों से भी पूछताछ की जा रही है। ये रिजवान हत्याकांड के मामले में कार्रवाई करती पुलिस नजर आ रही है लखीमपुर खीरी में, जहाँ रिजवान का जो शव है प्रेमिका के घर से मिला था, जिसके बाद कार्रवाई करते हुए एसपी मौके पर पहुँचे और उन्होंने घटनास्थल का जायजा लिया है। आगे बढ़ेंगे अगली खबर की ओर। खाद्य आपूर्ति विभाग को अब एक मिली सूचना के आधार पर खाद्य और नागरिक आपूर्ति मंत्री इमरान हुसैन ने लक्ष्मी नगर क्षेत्र में स्थित एक राशन की दुकान पर छापेमारी की है। निरीक्षण के दौरान मंत्री ने यह पाया है कि एफपीएस डीलर द्वारा आवंटित एक ईपीओएस डिवाइस के बजाय दो ईपीएस डिवाइस का उपयोग किया जा रहा है। यानी खाद्य आपूर्ति विभाग की जाँच टीम को दोनों एफपीएस की गहन जाँच करने के निर्देश दिए गए, जिनके पास ई पास मशीन का आवंटन है। आवंटित ईपीओएस मशीन के अलावा अन्य ईपीओएस मशीन का संचालन करना कानून का गंभीर उल्लंघन है, जिस पर एफपीएस डीलर द्वारा सब्सिडी वाले राशन का डायवर्जन और दुरुपयोग किया जा सकता है। एफपीएस डीलर की ओर से की जा रही गंभीर अनियमितताओं को गंभीरता से लेते हुए खाद्य और नागर, नागरिक आपूर्ति मंत्री ने इस मामले की गहन जाँच करने और दोषी डीलर के खिलाफ कानून के समक्ष तुरंत कार्रवाई करने के आदेश दे दिए हैं। आपको बता दें कि कमिश्नर को भी आदेश जारी किए गए हैं और कार्रवाई की रिपोर्ट कल तक उनके पास प्रस्तुत करने को कहा गया। निरीक्षण के दौरान खाद्य और नागरिक आपूर्ति मंत्री इमरान हुसैन ने पाया है कि राशन की दुकान के परिसर के सामने विभागीय नियमों के विरुद्ध गोदाम भी संचालित किया जा रहा था। खाद्य और नागरिक आपूर्ति मंत्री ने नाराजगी के साथ कमिश्नर को एफपीएस परिसर से गोदाम के संचालन को प्रतिबंधित करने वाले विभाग के मानदंडों का उल्लंघन करने के लिए राशन डीलर के खिलाफ एक विस्तृत कार्रवाई कर रिपोर्ट प्रस्तुत करने के निर्देश दिए। खाद्य और नागरिक आपूर्ति मंत्री ने राशन डीलर के आचरण को सुनिश्चित करने के लिए स्थानीय निवासियों के साथ बातचीत भी की है। साथ ही खाद्य नागरिक आपूर्ति मंत्री ने नोटिस जारी करते हुए राशन की दुकान के बाहर स्टॉक और लाभार्थियों की संख्या, हेल्पलाइन नंबर जैसे तमाम संबंधित निर्धारित सूचना का उल्लेख नोटिस बोर्ड के माध्यम से उपलब्ध नहीं था। इस पर भी तुरंत संज्ञान लेते हुए मंत्री ने खाद्य आपूर्ति विभाग को श्रेणी को वार पत्रिका और स्टॉक की स्थिति, लाभार्थियों की कुल संख्या, हेल्पलाइन नंबर जैसे तमाम संबंध में अनिवार्य सूचना एफपीएस परिसर के बाहर प्रदर्शित करने को सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। अब बात करते हैं आईपीएल की, जहाँ आईपीएल 2022 में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने रोमांचक मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स को तीन विकेट से हरा दिया है। केकेआर ने आरसीबी को जीत के लिए एक रनों का लक्ष्य दिया था, जिसके जवाब में आरसीबी ने 19.2 ओवरों में जीत हासिल कर ली। अंत में दिनेश कार्तिक ने चौका लगाकर ये जीत दिलाई है। उन्होंने सात गेंदों का सामना करते हुए एक चौका और एक छक्के की मदद से नाबाद चौदह रन बनाए। केकेआर के दिए गए लक्ष्य का पीछा करने उतरी आरसीबी के लिए भी कप्तान फाफ डू प्लेसिस और अनुज रावत ओपनिंग करने आए थे। इस दौरान अनुज बिना खाता खोले ही आउट हो गए, जबकि डुप्लेसिस ने पाँच रन बनाकर वो आउट हो गए। आपको बता दें कि पूर्व कप्तान विराट कोहली सात गेंदों में बारह रन बनाकर आउट हुए। डेविड विली ने 28 गेंदों में 18 रन का योगदान दिया। शाहबाज अहमद ने 20 गेंदों में 27 रन बनाए। उन्होंने तीन छक्के भी जड़े। साथ ही आपको बताते चलें कि रदरफोर्ड ने 40 गेंदों का सामना करते हुए 28 रन बनाए हैं। इस दौरान उन्होंने एक चौका और एक छक्का भी लगाया। कार्तिक अंत में 14 रन बनाकर नाबाद रहे। वहीं हर्षल पटेल ने छह गेंदों का सामना करते हुए 10 रन बनाए। उन्होंने दो चौके लगाए। साथ ही केकेआर के लिए उमेश यादव ने भी शानदार गेंदबाजी की। इस दौरान उन्होंने चार ओवरों में 16 रन देकर दो विकेट झटके। टीम सऊदी ने चार ओवरों में 20 रन देकर तीन विकेट अपने नाम किए। सुनील नरेन ने चार ओवरों में 12 रन देकर एक विकेट लिया। साथ ही वरुण चक्रवर्ती ने चार ओवरों में 33 रन देकर एक विकेट लिया है। इससे पहले कोलकाता ने 18.5 ओवरों में ऑल आउट होने तक 128 रन बनाए। टीम के लिए सबसे ज्यादा 25 रन आंद्रे रसेल ने बनाए हैं। उन्होंने 18 गेंदों का सामना करते हुए तीन छक्के और एक चौका लगाया है।
अंत में बैटिंग करने आए उमेश यादव ने अच्छी पारी खेली। उन्होंने 12 गेंदों का सामना करते हुए दो चौके और एक छक्का लगाया है, जिसकी मदद से 18 रन बनाए गए। वरुण चक्रवर्ती 10 रन बनाकर नाबाद रहे। अजिंक्य रहाणे 9 और श्रेयस अय्यर 13 और नीतीश रहाणे 10 रन बनाकर आउट हो गए। और रुक करेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच मैच खेला जा रहा था, जिसमें केकेआर ने आरसीबी को जीत के लिए एक सौ उनतीस रनों का लक्ष्य दिया था। तो वहीं इस दौरान आरसीबी की गेंदबाजों का शानदार प्रदर्शन रहा। टीम के युवा गेंदबाज हर्षल पटेल ने चार ओवरों में महज 11 रन देकर दो विकेट चटके हैं। हर्षल ने शानदार परफॉर्मेंस के दम पर एक बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम किया। Right arm medium fast bowler Harshal IPL match की किसी एक पारी में आरसीबी की ओर से सबसे ज्यादा डॉट बॉल फेंकने वाले गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने केकेआर के खिलाफ खेले इस मुकाबले में दो मेडन ओवरों के साथ ही कुल 19 विकेट 19 डॉट बॉल्स फेंके हैं। आपको बता दें कि उनसे पहले ये रिकॉर्ड डेल स्टेन के नाम दर्ज था और अब हर्षल से पहले डेल स्टेन, जाहिर खान और युजवेंद्र चहल भी ये कमाल कर चुके हैं। स्टेन ने आईपीएल 2008 के दो मैचों में 18 डॉट गेंदें फेंकी थी। उन्होंने चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के खिलाफ ये कमाल कर दिखाया था, जबकि जहीर ने आईपीएल 2012 में राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ ये उपलब्धि हासिल की थी। उन्होंने भी 18 डॉट गेंदें फेंकी थी। चहल ने चेन्नई के खिलाफ 2019 में ये कमाल कर दिखाया था। और राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ आईपीएल 2022 में अपने दूसरे मैच के लिए पाँच बार की चैंपियन मुंबई इंडियंस ने रॉयल्स कॉर्पोरेट पार्क में नेट्स पर जमकर पसीना बहाया है। इस दौरान टीम आइकन सचिन तेंदुलकर ने भी सलाह दी और ये पहला प्रशिक्षण सत्र था जिसमें महान बल्लेबाज तेंदुलकर ने कोचिंग स्टाफ के साथ भाग लिया है। तेंदुलकर कुछ दिन पहले ही अनिवार्य क्वारंटीन अवधि से गुजरने के बाद टीम में शामिल हुए थे। तेंदुलकर ने मंगलवार की पूरी दोपहर नेट्स पर बिताई और खिलाड़ियों को गहनता के साथ देखा। साथ ही युवाओं में तिलक वर्मा, डेवाल्ड ब्रेविस और आर्यन जुयाल के साथ उन्होंने समय बताया है। साथ ही उन्होंने अलग-अलग स्ट्रोक, फुटवर्क, बल्लेबाजी के बारे में भी युवाओं को सलाह दी है। एक दिन पहले ही इंडोर जिम सत्र करने के बाद शाम को समाप्त हुए सत्र में खिलाड़ियों ने 2 अप्रैल को राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ अपने मैच से तीन दिन पहले काफी मेहनत की थी। फ्रेंचाइजी ने एक बयान में यह भी कहा कि नेट सत्र के अलावा टीम ने अगले मैच की तैयारी के लिए फील्डिंग का अभ्यास भी किया है। मुंबई इंडियंस ने अपने आईपीएल 2022 अभियान की शुरुआत ही निराशाजनक रूप से की, लेकिन अपने पहले मैच में दिल्ली से वो हार गए और वो राजस्थान रॉयल्स को हराकर अपना पहला अंक तालिका में रखना चाहेंगे। ऐसे में अब संजू सैमसन की अगुवाई वाली रॉयल्स ने मंगलवार की रात को सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ मनोबल बढ़ाने वाली इकसठ रनों की जीत के साथ अपने अभियान की शानदार शुरुआत की थी।
और आईपीएल 2022 में लखनऊ और चेन्नई की टीमें गुरुवार को एक दूसरे से टकराएँगी। टूर्नामेंट के पंद्रहवें सीजन की शुरुआत दोनों टीमों के लिए अच्छी नहीं रही थी और हार के साथ अभियान की शुरुआत हुई। जब लखनऊ और चेन्नई की टीमें दूसरे मुकाबले में मैदान पर उतरेंगी तो केएल राहुल और रविंद्र जडेजा की कप्तानी भी इनकी अग्नि परीक्षा होने जा रही है। हालाँकि चेन्नई में अनुभवी धोनी मौजूद हैं, जो जडेजा के लिए काफी अहम साबित हो सकते हैं। पिछले मैचों में लखनऊ और चेन्नई के टॉप ऑर्डर बल्लेबाज ताश के पत्तों की तरह ढह गए थे, जिसकी वजह से टीमें स्कोरबोर्ड पर बड़ा टोटल लगाने में नाकाम रही थी। चलिए इस मैच से जुड़ी आपको कुछ अहम बातें भी बताते हैं, जिन सवालों के जवाब में आपको बताते चलें कि लखनऊ और चेन्नई के बीच मुकाबला गुरुवार को मुंबई के ब्रेबॉर्न स्टेडियम में खेला जाएगा। तो वहीं ये सीजन का सातवां मुकाबला होगा। मैच का टॉस शाम सात बजे होगा और खेल साढ़े सात बजे शुरू किया जाएगा। इस सीजन के पहले मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स की बल्लेबाजी पूरी तरह से फ्लॉप रही। कोलकाता के खिलाफ महेंद्र सिंह धोनी ने सर्वाधिक 50 रनों की पारी खेली थी। धोनी के अलावा कोई भी बल्लेबाज बड़ा स्कोर नहीं बना पाया था। साथ ही निर्धारित 20 ओवर की टीम पाँच विकेट खोकर केवल 131 रन ही बना पाई, जबकि कोलकाता ने शानदार प्रदर्शन कर मैच जीत लिया था। तो वहीं दूसरी तरफ लखनऊ की टीम का भी पहला मुकाबला अच्छा नहीं रहा और उसे गुजरात टाइटंस के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था। टीम का टॉप ऑर्डर पहले मैच में पूरी तरह से फ्लॉप रहा। टीम ने निर्धारित 20 ओवर में 6 विकेट खोकर एक सौ अट्ठावन रन बनाए थे, जबकि इस मुकाबले में गुजरात ने 5 विकेट से जीत हासिल की।